तो फ्याल रहा ठीक हैं, उमीद कर तो आप सब ठीक होंगे और आज हम अपने शेटप के दानापानी चाहिन के रहे हैं और हम इसके लिए फूड ले जाएं और आप तो आपने बाहर सारे भी खाएंगे तो पहले हमारा यह है, आप सेजने जी केंट्टू हमारा जो है न, बेताब हो रहा है इसको सबसे पहले पानी डाल देंगे हम यह हमने तोतों के लिए सोफ फूड मुना है और यह हम अपने चंटू को भी दे देंगे यह भी बड़ी शौफ से खाते हैं परला बाइट का पेर है यह भी ब्रीडिंग पे आगए और यह नेट्टिंग अपनी कम्प्लेट कर चुका है इसको भी हमने डाल देना, तले इस बरतन में हम डाल देंगे और फिर आमने इसमें मिक्स दाना डाल देना है दाना भी डाल दिया है उनको को अच्छा कर लेते हैं मार्श ओला इसका टिक्स काफी अज़ी है कि अच्छा के लिए यह स्टिक काट के इसकी जो है ना अलत ख्राप का दिया एक पीस यह हो गया और एक यह रह गी है अब इसकी स्टिक चैज़ करनी पड़ेगी तो इनको भी हम डाल देते हैं यह हमने इनको सोस्ट फूट डाल दिये हैं और यह इनका दाना भी चैज़ कर देते हैं यह इनका हमें मिक्स दाना डाल दिया है यह अपमें रिंग नेक के लिए अमरूद लेके आएं अमरूद डाल देंगे इंगे उंको यह जो पर चूप से चाते हैं हम इनको के काई गारा है यह ज़्य ज़्यूद पर दोखें कर दोखें यह ज़्यूद आखें यह ज़्यूद नही है कर दो कि अ bawह हैं तब हगा है जब कार घो बालल यह अब ने लिए ने लिए दादी है फूड और इसका पामी भी चैन चाह लेगी है और इसके लिए हमने यह मठी लगा दी है यह बोक्स लगा दी है यह बोक्स में जो जाता तराज तर्शा रहता है दोस्तों वीडियो एंड तक देखें और हम बजीज की कालूनी में जाएंगे और उसकी भी आपको अफड़ेट देंगे चैनल को लाइप कारदे सुस्क्राइब कारदे और बेल आएकन भी दुबा दे है और वीडियो एंड टक शुरूर देखें यह बजीज की कालूनी में आगे हैं और बजीज माशाला इनकी भी अच्छी प्रोग्रस जा रही है और इनकी सोफूड और मिक्स दाना लेके आए हैं वो भी डालेंगे और इनकी मट्कियां भी देखेंगे ये एक चिक माशाला बाइर आ अचुक है मट्की से और इस मट्की में चार चिक हैं और या राल्थ हलुडिए है ये आप बाइर नकाल के दिखाएंगे तो माशा बिधिड कलर भी बहुत प्यारा है इसका इस है या आप चिक्स देखें माशाला बहुत आल्थी है और ये दूसरा चिकस भी सेमवई कलर है, दुनों आपको गठे निकाल के दिखाते हैं, दोनों माशाला एक जैसी ही हैं, बहुत क्यूट लग रहे हैं, दूसरे दो भी आपको निकाल के दिखाते हैं, एक थोड़ा चोटा है, और एक उपसे थोड़ा बड़ा है, ये चेक करें आप ये एक ग्रीन कलर में और एक ग्रे सा कलर अभी शोर है ये भी ब्लू टाइप ग्रे कलर है और इसमें येलो भी शेड आ रहे है ये हमने वापिस सारे चिक्स डाल दिये और अब इनको दाना पानी डालेंगे मिक्सीट और सोफ्ट फोड में हम गंदुम और बीज में कुछ डाले मिक्स लेकर आए ये डाल देते हैं इससे जो ने चिक्स होते हैं उनकी हेल्थ बहुत अच्छी होती है जल्दी आजम करते हैं और साइज अच्छा होता है प्रिंदों का आपके और ये हमने इदर डाल दी है मिक्सीट इसमें कंगनी बाजरा और सनफ्लावर जवी और पुर्तम और पंग के बीज और साथ मिक्स कंगनिया हैं लाल गोल कंगनी और देसी कंगनी ये मुर्गा हम चंटू को नीचे छोड़ा हैं और दूसरा ले आए हैं वापिस इसका नाम भी रखना है और ये चिक्स है हमारे जो दूप में हम लेके हैं इनको ताजी हवा और दूप देने के लिए थोड़ी देर के लिए हमने ब्रूडर से निकाल दी हैं आज़े ये माशाला काफी हल्दी हैं और चैनल को लाइक कर दिया करें सब्सक्राइब कर दिया करें और बेल आइकन भी दुबा दें और हम अपना शोक आपको दिखाते रहेंगे ऐसे ही और हमारे साथ चैनल के साथ जुड़े रहें और इसी दूप के साथ कि अल्ला पाक आपको हमेशा खुश रखें सलामत रखें और अमें अजाज़त दें अल्ला हाफीज